ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। शनि एकमात्र ऐसा ग्रह है जो किसी भी व्यक्ति के जीवन को अप एंड डाउन तुरंत कर देता है। शनि के प्रभाव इतने भयावह होते हैं कि जिनके प्रभाव को हम समझ नहीं पाते हैं। कई बार आपको कोई सिचुएशन है लाइफ में ऐसी बनती है कि दिमाग सोचना और समझना बंद कर देता है। जो परिस्थितियाँ वर्तमान में चल रही वो इस तरह की परिस्थितियाँ आ चुकी है कि हमारे जीवन में कुछ भी बातें अच्छी नहीं हो रही है। जितना हो सके उतनी चीज़ें कम हो रही है, उतनी चीज़ें ख़राब हो रही है, काम नहीं बन पा रहे और इतने रोड़े अटक रहे हैं कि जिसके बारे में हम जितना सोचते हैं परेशान हो जाते हैं। तो शनि एक व्यक्ति को कोल्हू का बैल जिसे कहते हैं कि एक ही जगह पर इर्द गिर्द बार बार घुमाते रहता है। ऐसी परिस्थितियों से निपटने के लिए आप बहुत प्रयास करते हैं, यत्न करते हैं, बहुत जोर लगाते हैं कि इन परिस्थितियों से हम बहुत जल्दी बाहर निकल कर आएँ, बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन फिर भी बाहर नहीं निकल कर आ पाते हैं। और यही परिस्थितियाँ हैं, ये शनि से जुड़ी हुई घोर परिस्थितियाँ हैं, शनि से जुड़ी हुई इस तरह का मायाजाल है जिसे आपको समझने की आवश्यकता है। अब इस मायाजाल से बाहर आने के लिए आपको क्या करना है यह भी आप बहुत विस्तारपूर्वक इस वीडियो में समझ लें। जब कभी भी किसी जातक के जीवन में इस तरह की परिस्थितियाँ आती है तो उसे शनिवार का उपवास नियमित करना शुरू करना चाहिए। साथ ही साथ उसे भगवान हनुमान चालीसा का पाठ और बजरंग बाण का पाठ नियमित करना चाहिए। सुंदरकांड का पाठ भी शनिवार और मंगलवार को कर सकते हैं और शनिवार और मंगलवार के दिन नियमित रामायण का पाचन करना ही है आपको। जब आप इस प्रयोग को करते हैं, भगवान हनुमान जी महाराज को प्रसन्न करते हैं, तो शनि से जितने सारे जुड़े हुए हैं आपके विकार हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव धीरे धीरे आना शुरू हो जाते हैं। दूसरा प्रयोग है कि अपने गुरु मंत्र को ज़्यादा से ज़्यादा आप जपित कर सकते हैं। नहीं कर सकते हैं तो नमः शिवाय नमः शिवाय मंत्र को ज़्यादा से ज़्यादा आपको जपना है। जब इस तरह के कार्य आप शुरू करेंगे, इन प्रयोगों को करना शुरू करेंगे, तो शनि का वक्री होना, शनि का लाइफ में नेगेटिव होना सब अच्छा हो जाएगा। नमः शिवाय।